हे गाइस, कैसे आप लोग? आई होप आप ठीक हो, खुश हो, स्वस्थ हो। I am Sachin, welcome to my channel the Review Box. Video शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर करें और अपने कमेंट्स को डालना न भूलिए। So let's see what's there in the Review Box today. आज के वीडियो का टाइटल है China demands action from Pakistan over Karachi attack, Prashant Dhawan.
नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently आपने सुना होगा कि पाकिस्तान का जो मोस्ट पॉपुलेटेड शहर है कराची, वहां पर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ कराची यूनिवर्सिटी के पास। अब इसको लेकर चाइना ने कहा है हम डिमांड करते हैं पाकिस्तान से कि एक्शन ले उन लोगों के अगेंस्ट जिन्होंने ये सब अटैक्स किए हैं। और यहाँ पर आप देख पाओगे चाइना ने ये आप कह लीजिए फिल्मी डायलॉग यहाँ पे मारा है कि blood of Chinese can't be shed in vain, बिना वजह हम चाइनीज नागरिकों का जो खून है ये नहीं बहने देंगे। और चाइना आज के समय गुस्सा इस बात को लेकर है कि लगातार चाइनीज नागरिकों पे अटैक हो रहा है। जो मोस्ट रीसेंट अटैक्स है ये तो चाइनीज जो टीचर्स थे, जो चाइनीज ट्यूटर्स थे, जो चाइना से पाकिस्तान में काम कर रहे थे, उन पर ये अटैक हुए हैं। और एक काफ़ी सिक्योर एरिया जो माना जाता है पाकिस्तान का, वहाँ पर ये अटैक्स किए गए हैं। और इस अटैक के जरिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट को अब एक बात अच्छे से समझ आ चुकी है कि बलूचिस्तान की जो इंडिपेंडेंस का इशू है, ये ऐसा नहीं है कोई इंडिया का फंडेड कोई एजेंडा है या फिर कोई फॉरेन फंडेड एजेंडा है, ये एक रियलिटी है। बलूचिस्तान के लोग जेन्युइनली आज़ादी चाहते हैं पाकिस्तान से, क्योंकि अब रिसेंटली आप अगर देखो तो कराची में जो आतंकवादी हमला हुआ है, यहाँ पर सुसाइड बॉम्बर कौन था? ये एक फीमेल थी। और पहली बार देखा गया है कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने एक फीमेल सुसाइड बॉम्बर रिक्रूट करी है। यहाँ पर आप देख पाओगे सुसाइड बॉम्बर ने अपनी बॉम्बिंग से पहले वीडियोस रिकॉर्ड करी, काफ़ी फोटोज यहाँ पर खींची और ओपनली कह दिया कि बलूचिस्तान की फ्रीडम के लिए ये अल्टीमेट सेक्रीफाइस देने वाली है। अब यहाँ पर आप सोच सकते हैं कि जब बलूचिस्तान में फीमेल सुसाइड बॉम्बर सामने आ रही है तो ऑल टुगेदर जो आबादी है बलूचिस्तान की कितना ज़्यादा ईगर फील कर रही है, कितना ज़्यादा आप कह सकते हैं डेस्परेटली चाहती है कि इनको आज़ादी मिल जाए फ्रॉम पाकिस्तान। और मेरे हिसाब से मैं तो यहाँ पर यही कहूँगा पाकिस्तान को एक रेफरेंडम करवाना चाहिए बलूचिस्तान में, और अगर बलूचिस्तान के लोग आज़ादी चाहते हैं तो give them independence. But for the time being अब चाइना प्रेस पाकिस्तान को ये कर रहा है, एक्चुअली इनका क्वेश्चन ये है चाइना का कि पाकिस्तान आपका रूट कॉज ऑफ टेररिज्म क्या है। ये लिटरली चाइना ने पाकिस्तान को पूछा है कि इतना आतंकवाद आपका यहाँ पर है क्यों, what is the root cause. अब पाकिस्तान क्या जवाब दे इसका, देखते हैं। खैर यहाँ पर क्या इशू है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी चाइना को ही क्यों अटैक कर रही है बार बार, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कुरिल आइलैंड्स आज के समय बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, बहुत इस पर आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि अगली जो ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट है ये कुरिल आइलैंड्स को लेकर ही होगी। तो आपको यहाँ पर बताना है कि कुरिल आइलैंड्स एक डिस्प्यूट है किन दो देशों के बीच में, China, US, Japan, Russia, Ukraine, Russia या फिर यूके पाकिस्तान। comment सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के अंत में। नवाज के समय पाकिस्तान में जो लगातार आतंकवादी हमले हो रहे हैं उनका डेटा आप अगर एनालाइज करोगे तो क्लियरली उससे आप एक बात समझ सकते हैं कि पाकिस्तान में फिर से राइज हो रहा है आतंकवाद का, और कोई बड़ी बात नहीं है इन द नियर फ्यूचर ये देश और भी ज़रा खराब दिन देखेगा, क्योंकि इंटरनली लोग यहाँ पर काफ़ी बढ़ चुके हैं। एक खेमा इमरान खान की साइड है, एक खेमा कह रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है पाकिस्तान का वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो एक डिवाइडेड कंट्री में ऑल टुगेदर आतंकवादी हमले ज़्यादा ही होते हैं। और पिछले तीन चार साल से आप अगर देखो तो आतंकवादी हमलों में एक नया ट्रेंड अब ये चल पड़ा है कि पाकिस्तानी नागरिकों के अलावा अब जो चाइनीज नेशनल्स हैं इन पाकिस्तान, इनको भी टारगेट किया जा रहा है। स्पेसिफिकली जो चाइनीज नेशनल्स हैं इनको मारा जा रहा है। फॉर एग्जांपल आपको याद होगा चौदह जुलाई को एक बस पे अटैक हुआ था, एक एक्सप्लोजन हुआ था जिस, जिसकी वजह से नौ चाइनीज नागरिक मारे गए पाकिस्तान में। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ डासू डैम अटैक की। उससे कुछ महीनों पहले यह भी कोशिश करी गई थी कि जो चाइना के राजदूत हैं टू पाकिस्तान, इनको भी एक होटल अटैक में मारा जाए। हालांकि चाइना के राजदूत लकीली यहाँ पर बच गए। और ये सब अटैक प्राइमरली ज्यादातर कर रही है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, और इनके नाम से ही आप समझ सकते हैं इनका काम यह है कि बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का साइज के हिसाब से सबसे बड़ा प्रोविंस है, इसको पाकिस्तान से ये तोड़कर अलग करें और एक इंडिपेंडेंट देश बनाए बलूचिस्तान के नाम से। ना बहुत ही लंबे समय तक पाकिस्तान की कोशिश ये थी कि बलूचिस्तान में जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है इसको अंडरमाइन करे, इसको डाउन प्ले करे, दुनिया को ये बताए कि देखिए इतना कोई खास इशू नहीं है, सब कुछ कंट्रोल में है, बलूचिस्तान के लोग बिल्कुल हमारे साथ रहना चाहते हैं। मगर अब सिचुएशन कंट्रोल के बाहर जा रही है। जब एक independence struggle female suicide bombers produce करना स्टार्ट कर दे तो आप समझ जाइए एक बहुत ज़्यादा बड़ी आबादी आज के समय नाखुश है पाकिस्तान की आर्मी से, इनकी सरकार से। और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने यहाँ पर यह भी कहा है कि ये बस एक शुरुआत है, इन द फ्यूचर आप देखोगे बहुत सारे male female suicide bombers all together लगातार जो चाइना के एसेट्स हैं पाकिस्तान में, जो चाइना के नागरिक हैं, इनको अटैक करते रहेंगे। अब यहाँ पर आप पूछेंगे मगर चाइना को अटैक इतना ज़्यादा क्यों करता है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी? वेल इसका main reason Balochistan liberation army कहता है कि है परमिशन। चाइना आज के समय बलूचिस्तान से गुजार रहा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। उसके अलावा चाइना की सरकार आज के समय माइनिंग कर रही है, बहुत से प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रही है बलूचिस्तान में, जिससे प्राइमरली किया क्या जा रहा है कि बलूचिस्तान की जो नेचुरल वेल्थ है ये निकाल कर चाइना या तो अपने पास लेके जा रहा है या फिर जो पाकिस्तान का पंजाब प्रोविंस है वहाँ पर इंडस्ट्रियल एरिया में ये जो रॉ मटेरियल है ये ले जाकर नौकरियां क्रिएट की जा रही है। तो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी यहाँ पर ये कह रही है कि जब तक बलूचिस्तान लिबरेट नहीं होता तब तक हम चाइनीज नेशनल्स को बर्दाश्त नहीं करेंगे अपनी ज़मीन पर, क्योंकि ये हमसे बिना पूछे हमारी जो नेशनल रिसोर्सेज हैं इनको निकाल रहे हैं हमारे रीजन से। और उसके अलावा बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की एक डिमांड ये भी है कि पाकिस्तानी आर्मी और चाइनीज नेशनल्स इनकी सरकार बिल्कुल विड्रॉ कर ले फ्रॉम बलूचिस्तान और कुछ इंटरनेशनल गारंटोर यहाँ पर सामने आए, मतलब कि इंडिया, यूएस जैसे देश यहाँ पर सामने आए जो इंश्योर करेंगे कि वापस ऑक्यूपेशन पाकिस्तानी आर्मी या फिर चाइना की नहीं होगी और बलूचिस्तान फिर हो सकता है कि कुछ समय के लिए ये अटैक करना रोक दे। और अगर पाकिस्तान और चाइना बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की नहीं सुनेगा तो इन लोगों ने धमकी दी है कि इनके यहाँ तैयार हो चुके हैं आज के समय बहुत सारे फिदाईज, जिनको आप कह सकते हैं ये गुरिल्ला सोल्जर्स हैं जो रियलिटी जानते हैं पाकिस्तान की, चाइना की, और बिल्कुल फोकस करना चाहते हैं on the complete independence of Balochistan. अब पाकिस्तान की सरकार के लिए इन द फ्यूचर प्रॉब्लम ये होगी कि सिंस लाखों चाइनीज नागरिक बड़ी स्केल पर आने वाले हैं पाकिस्तान में, ये बात छुपी हुई नहीं है कि eventually Pakistan will become an economic colony for China. I am sure आपने ऐसे आर्टिकल पढ़े होंगे जहां पर लिखा है कि आने वाले चार साल मतलब कि दो हज़ार पच्चीस तक टोटल पचास लाख चाइनीज नागरिक आपको मिलेंगे इन पाकिस्तान। तो अब पाकिस्तान की सरकार के लिए सरदर्द ये है कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के लिए जो टारगेट्स हैं ये लगातार हर महीने बढ़ते जा रहे हैं और जितने ज़्यादा चाइनीज नेशनल्स पाकिस्तान में आएंगे, पाकिस्तान की गवर्नमेंट इनकी आर्मी के लिए सरदर्द उतना ज़रा बढ़ता जाएगा कि इतने सारे लोगों की सेफ्टी ये कैसे इंश्योर करें। और अगर मान लीजिए इनकी सेफ्टी पाकिस्तान इंश्योर नहीं करता तो चाइना के साथ रिलेशंस इनके लगातार खराब होते रहेंगे। नाउ रीजन पे इसका ज़्यादा बड़ा इंपैक्ट आपको क्या दिखेगा? देखिए मेरे हिसाब से हम हर साल उस टाइम के करीब आते जा रहे हैं जब चाइना फाइनली पाकिस्तान को कहेगा कि we need Chinese army in Pakistan. ये मैं आपको बता रहा हूँ, इवेंचुअली इट विल हैपन। और पाकिस्तान सिंस इतना ज़्यादा कर्ज में दब चुका है चाइना के, ना ये लोग सीपैक को ऑल टुगेदर स्क्रैप कर पाएंगे। अभी रिसेंटली आपने सुना होगा कि पाकिस्तान ने सीपैक अथॉरिटी को स्क्रैप किया है क्योंकि सीपैक बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है आज के समय। इनके कई जो प्रोजेक्ट्स हैं काफ़ी हद तक स्लो हो चुके हैं, बट फिर भी चाइना सीपैक को ऑल टुगेदर अबैंडन नहीं करेगा। कहीं ना कहीं चाइना की गवर्नमेंट प्रेशराइज करेगी पाकिस्तान की सरकार को कि पाकिस्तान के अंदर प्रॉपर चाइनीज कॉलोनीज बनाने दो और उन चाइनीज कॉलोनीज की रक्षा करने के लिए चाइना अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस खुद भेजेगा। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ कि कुरिल आइलैंड आज के समय बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है।
तो दोस्तों, इस खबर से हम सभी वाकिफ़ है कि आ, कराची जो पाकिस्तान की फाइनेंशियल कैपिटल है, वहाँ पर एक फीमेल सुसाइड बॉम्बर ने वहाँ पर आ, एक अपने आप को उसने बम से उड़ा दिया और साथ ही जिस बस में जो चाइनीज़ पर्सनल थे, कोई टीचर था, कोई ट्यूटर्स थे, तो उसको भी उड़ा दिया, तो जिसमें तीन चाइनीज़ पर्सनल मारे गए, अन्य घायल हुए। और सिर्फ कराची शहर में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक प्रकार का शॉकवेव ये हो गया था। और इस पर चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है वो बहुत नाराज़ हुई और उन्होंने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कहा कि सख्त से सख्त कदम उठाया जाए और ख़ास करके इस टेरर एक्टिविटी की जिम्मेदारी जिसने ली है बलोच लिबरेशन आर्मी, उनके ऊपर ये कार्रवाई की जाए। तो हम देख रहे हैं कि पिछले साल भर में ये टेरर एक्टिविटीज़ काफ़ी बढ़ी है पूरे पाकिस्तान में और जो पॉलिटिकल टर्मोइल हमें पाकिस्तान में देखने को मिल रहा है कि पहले कुछ तीन साल इमरान खान की सरकार रही, अब शहबाज शरीफ की सरकार वहाँ पर है, यानी पॉलिटिकली बिल्कुल इम्बैलेंस वहाँ पर है, बिल्कुल टर्मोइल में है। साथ ही साथ टेरर एक्टिविटीज़ बढ़ती जा रही है और जो बलोच लोग हैं उनको लग रहा है कि उनके ऊपर अन्याय हुआ है, अत्याचार हुआ है और शायद यही कारण है कि वो अब विद्रोह करने पे उठ गए हैं और अब पूरे जोर के साथ वो ये विद्रोह कर रहे हैं और ख़ास करके चाइनीज़ लोगों को भी वो निशाना बना रहे हैं। और उसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है सी पैक जो प्रोग्राम है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो बलूचिस्तान से गुजरता है। हम सभी जानते हैं कि बलूचिस्तान जो है वो टेरिटरीली जोग्राफिकली पाकिस्तान का सबसे बड़ा भूभाग है, पर पॉपुलेशन के मायने में वो बहुत छोटा है। पर जो नेचुरल रिसोर्सेज है, सबसे ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज इसी बलूचिस्तान में पाए जाते हैं। और वहाँ के जो बलोच लोग हैं उन्हें यह लगता है कि वहाँ के जो नेचुरल रिसोर्सेज है पाकिस्तान और चाइना मिलकर उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और उसमें से जो भी पैसा आता है वो बलोच लोगों के वेलफेयर के लिए न इस्तेमाल करते हुए वो अपने फ़ायदे के लिए उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। आधे से ज़्यादा फंड जो है पंजाब प्रोविंस में उसे ट्रांसफ़र कर दिया जा रहा है। तो वहाँ के जो पढ़े लिखे नौजवान हैं उन्हें लग रहा है कि अब किसी भी हालत में बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग किया जाए, वहाँ पे रेफरेंडम किया जाए और वहाँ के जो आम लोग हैं वो भी ये चाहते हैं कि वो अपने आप को पाकिस्तान से अलग करके वो एक अलग मुल्क, अलग राष्ट्र वो बनना चाहता है, एक इंटरनेशनल गारंटर के तले, चाहे फिर वो यूएस है या फिर भारत है या यूनाइटेड नेशंस के अंडर वो ये करना चाहता है। पर वो अपने वॉइस को, अपने लिबरेशन को, अपने फ्रीडम स्ट्रगल को वो अब पूरे दुनिया तक पहुंचाना चाहता है और वह चाइना को भी ये सिग्नल देना चाहता है कि तुम हमारे ज़मीन पर आकर हम ही हमारे नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करके हम लोगों को तुमने लूटने का काम किया है, अब इसके ऊपर हम आपको लूटने नहीं देंगे। और इतना ही नहीं है, हम देख रहे हैं कि अगले चार साल में पचास लाख से ज़्यादा चाइनीज़ लोग जो है वो पाकिस्तान में आने वाले हैं। अलग अलग प्रकार की कॉलोनीज तरह तरह के शहरों में बसी जाएंगी। तो ये एक प्रकार का सिर दर्द है पाकिस्तान गवर्नमेंट के लिए, वहाँ के आर्मी के लिए, क्योंकि चाइनीज़ इतने बड़ी तादाद में ये चाइनीज़ लोग आ रहे हैं वहाँ पर, तो उनको सेफ्टी देना, सिक्योरिटी देना, एक माहौल देना, ये उन गवर्नमेंट के लिए, आर्मी के लिए बहुत ही सिर दर्द होगा और बहुत ही मुश्किल होने वाला है। और ये आने वाला समय और मुश्किल से भरा होगा पाकिस्तान के लिए, क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं कि एक पॉलिटिकल टर्मोइल है, तो दूसरी ओर हम देख रहे हैं कि टेरर एक्टिविटीज़ बढ़ती जा रही है, और दूसरी ओर बलोच लिबरेशन आर्मी है कि जो अपने इंडिपेंडेंस के लिए, अपने आज़ादी के लिए वो लड़ रही है। तो एक अजीब कश्मकश में पाकिस्तान है और उसे समझ में नहीं आ रहा है कि किस प्रकार से इसे हल निकाला जाए, किस प्रकार से वो क्योंकि एक तरफ चाइना है कि चाइना के लोन तले वो दबे हुए हैं और दूसरी तरफ ये उनके अनुसार वो एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन उनके उनसे कैसे निपटा जाए, तो ये दुधारी तलवार है और इसको कैसे पाकिस्तान फेस कर पाएगा, ये बहुत सारे चैलेंजेस पाकिस्तान के सामने हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। तब तक खुश रहिए, आबाद रहिए।